हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Gyansati चैनल में। Gyansati लेके आया है आज आपके लिए mahashivratri ki katha. शिवरात्रि का त्यौहार आने वाला है, तो कथा इस प्रकार है। प्राचीन काल में एक शिकारी जानवरों का शिकार करके अपने कुटुंब का पालन पोषण करता था। बड़े परिवार को कुटुंब कहा जाता था। तब एक रोज वहां जंगल में शिकार के लिए निकला, लेकिन दिन भर भाग दौड़ करने पर भी उसे कोई शिकार नहीं मिला। वह भूख प्यास के व्याकुल होने लगा। शिकार की बाट निहारता निहारता वह एक तालाब के किनारे बेल वृक्ष पर अपना पड़ाव बनाने लगा। बेल वृक्ष के नीचे शिवलिंग था, जो बेल पत्रों से ढका हुआ था। शिकारी को इस बात का ज्ञात ना था। पड़ाव बनाते बनाते उसने जो टहनियाँ तोड़ी वे संजोग से शिवलिंग पर जा गिरी। शिकार की राह देखता देखता वह बिल पेड़ से पत्थर तोड़ तोड़कर शिवलिंग पर अर्पित करता रहा। दिन भर भूखे प्यासे शिकारी का व्रत भी हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्थर भी चढ़ गए। इस तरह वह अनजाने से अनजाने में किए गए पुण्य का भागी बन गया। बेलपत्र का शिवरात्रि में बहुत अच्छा प्रभाव है, तभी हर कोई बेलपत्र चढ़ाता है। दोस्तों, रात्रि का एक पहर व्यतीत होने पर एक गर्भिणी मुर्गी तालाब पर पानी पीने आई। शिकारी ने धनुष पर तीर चढ़ाकर जो ही प्रत्यंचा खींची, मुर्गी बोली, शिकारी मुझे मत मारो, मैं गर्भिणी हूँ, शीघ्र ही प्रसव करूंगी। तुम एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे, जो ठीक नहीं है। मैं अपने बच्चे को जन्म देकर जल्दी ही तुम्हारे पास वापस आ जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना। शिकारी को हिरनी सच्ची लगी। उसने तुरंत ढीली कर, अपनी प्रत्यंचा ढीली कर दी और मिर्गी मुर्गी झाड़ियों में लुप्त हो गई। कुछ समय उपरांत एक और मुर्गी उधर से निकली। शिकारी बहुत खुश हुआ, अब तो शिकार मिल गया, समीप आने पर उस पर धनुष बाण चढ़ाऊंगा। मिर्गी ने मुर्गी ने विनम्रतापूर्वक निवेदन किया, हे शिकारी, मैं थोड़ी देर पहले ही ऋतु से निर्वृत्त हुई हूँ, कामुंत्र विरहिणी हूँ, अपने प्रिय की खोज में भटक रही हूँ। मैं अपने पति से मिलकर जल्दी ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी। शिकारी ने उसे भी जाने दिया। दोस्तों, दो बार अपना शिकार को उसने स्वयं ही खो दिया। उसका माथा ठनका। उसने सोचा, चिंता में पड़ गया। रात्रि का आखिरी पहर बीत रहा था, तभी एक अन्य मुर्गी अपने बच्चों के साथ उधर से निकली।
शिकारी के लिए ये स्वर्ण अवसर था। उसने धनुष पर तीर चढ़ाने में देर ना लगाई। वह तीर छोड़ने ही वाला था कि मुर्गी बोली, हे शिकारी, मैं इन बच्चों के पिता के हवाले कर रहा हूँ, लौट कर आऊँगी, उस समय तुम मुझे, इस समय तुम मत मारो, तब मार लेना। उत्तर में मुर्गी ने फिर कहा, जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है, ठीक वैसे ही मुझे अपने बच्चों की चिंता है। इसलिए सिर्फ बच्चों के नाम पर मैं थोड़ी देर के लिए जीवन दान मांग रही हूँ। हे शिकारी, मेरा विश्वास कर, मैं इन्हें इनके पिता के पास छोड़कर तुरंत लौटने की प्रतिज्ञा करती हूँ। मुर्गी का दीन सवर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई। उसने उस मुर्गी को जाने दिया। शिकार के अभाव में बेल पुरुष, बेल वृक्ष पर बैठा शिकारी बेल पत्थर तोड़ तोड़ कर नीचे फेंकता जा रहा था। पो फटने को हो हुई तो एक हष्ट पुष्ट मुर्गी, मुर्ग उस रास्ते पर आया। शिकारी ने सोच लिया कि इसका शिकार वह अवश्य करेगा। शिकारी की तनी प्रत्यंचा देख मृग विनीत स्वर में बोला, हे शिकारी भाई, यदि तुमने मुझे पूर्व आने वाली तीन मुर्गियां तथा छोटे छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मारने में विलंब ना करो, ताकि उनके वियोग में मुझे एक क्षण भी दुख ना सहना पड़े। मैं उन मुर्गियों का पति हूँ। यदि तुमने मुझे जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ क्षण उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ क्षण जीवन दान देने की कृपा करो। मैं उनसे मिलकर तुम्हारे सामने उपस्थित हो जाऊंगा। उपवास, रात्रि जागरण तथा शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने से शिकारी का हिंसक हृदय हिंसक हृदय की निर्मल हो गया, उसको मतलब दयावान हो गया, उससे भगवत शक्ति का वास हो गया। धनुष तथा बाण उसके हाथों से सहज ही छूट गए। भगवान शिव की अनुकंपा से उसके हिंसक हृदय करुणिक भाव में भर गया। वह अपने अतीत के कर्मों को याद करके पश्चाताप की ज्वाला में जलने लगा। थोड़ी ही देर बाद मृग सपरिवार शिकारी के समक्ष उपस्थित उपस्थित हो गया ताकि वह उनका शिकार कर सके। किंतु जंगली पशुओं की ऐसी सत्यता, संता संताविकता एवं सामूहिक प्रेम भावना देकर शिकारी को बड़ी ग्लानि हुई। उसके नेत्रों में आंसुओं की जड़ी लग गई। उस मृग परिवार को ना मारकर शिकारी ने अपने कठोर हृदय को जीव हिंसा से सदा के लिए हटा दिया और अपने आप को कोमल एवं दयालु बना दिया। देवलोक से समस्त देवा समाज की इस घटना को देख रहा था। घटना की परिणति होते ही देवी देवताओं ने पुष्प वर्षा की। तब शिकारी तथा मृग परिवार मोक्ष को प्रभावित हुए। तो दोस्तों, आपने देखा कि अनजाने में किया हुआ भी पुण्य, बेलपत्तर चढ़ाए और कैसे शंकर भगवान ने उसके दिल में करुणा भरी।